से हमारे free fire के अंदर न्यू अपडेट आया हुआ है एंड गाइस जो हमारी सेंसिटिविटी सेटिंग है जब से free fire वालों ने उसको सौ से इंक्रीज करके दो सौ पे कर दिया है, उसके बाद गाइस अगर हम लोग अपनी सेंसिटिविटी सेटिंग को दो सौ पे कर रहे हैं तो हमारा सेंसिटिविटी इतना ज्यादा हो जा रहा है कि हमसे सेंसिटिविटी कंट्रोल ही नहीं हो पा रहा है, हमारा फोन का डिस्प्ले हमसे कंट्रोल नहीं हो पा रही है, मूवमेंट बहुत ज्यादा हो जा रही है। एंड जब हम लोग फायर कर रहे हैं, हेडशॉट मारने की कोशिश कर रहे हैं तो हमारी बुलेट एनिमी के ऊपर से चली जा रही है, बुलेट टच तक नहीं हो रही, हेडशॉट की तो बात ही दूर की है। एंड गाइस अगर हम लोग उसको कम कर रहे हैं तो हमारा यहाँ पर बॉडी शॉट बहुत ज्यादा लग रहा है एंड हमारा फोन भी बहुत ज्यादा हार्ड हो जा रहा है, हमारी मूवमेंट स्पीड भी नहीं हो पा रही। बट गाइस आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को all gun auto headshot sensitivity setting provide कराने वाला हूँ। एक ऐसी सेंसिटिविटी सेटिंग जो कि आप लोग के फोन में एकदम बेस्ट वर्क करेगी एंड आप लोग का free fire के अंदर बहुत ज्यादा हेडशॉट लगेगा। एंड गाइस उसी साथ मैं आप लोग को एक बेस्ट फायर बटन का साइज भी प्रोवाइड कराने वाला हूँ। सो गाइस आज का यह वीडियो आप लोग के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग इस वीडियो को देखते रहिए। अगर आप लोग चैनल पर नहीं हो, पहली बार आए हो तो प्लीज सभी लोग इस वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर लेना। और हाँ गाइस जरूर से आप सभी लोग जाके मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, इंस्टाग्राम का नेम है गाइस UNIQUE FF TIPS. चलिए फाइनली आज की धमाकेदार वीडियो को तुरंत ही स्टार्ट करते हैं। रही हमारी सेंसिटिविटी सेटिंग जिसको कि मैंने रीसेट कर दिया है, एक बार मैं फिर से आप लोग के सामने इसको रीसेट कर देता हूं। अब इसमें नीचे सबसे पहला ऑप्शन आता है फ्री लुक का, जो कि हम लोग को free fire की तरफ से डिफॉल्ट सिक्सटी फाइव प्रोवाइड कराया जाता है। अगर गाइस आप लोग अपने फ्री लुक को सिक्सटी फाइव पे यूज करते हो तो ये आप लोग अच्छे तरीके से वर्क नहीं होता है, अच्छे तरीके से रोटेट नहीं हो पाता है। जब आप लोग इसको लेफ्ट राइट आगे पीछे रोटेट करते हो तो ये अटक जाता है एंड आप लोग अच्छे तरीके से आगे पीछे लेफ्ट राइट नहीं देख पाते। तो सिंपली आप लोग क्या करना है कि अपने फ्री लुक की सेंसिटिविटी को इंक्रीज करके आप लोग गाइस यहाँ पर इसको वन फोर्टी फाइव पे सेट कर देना। जी हाँ गाइस आप लोग इसको जैसे वन फोर्टी फाइव पे सेट करोगे उसके बाद आप लोग का फ्री लुक का बटन बहुत इजीली यहाँ पर रोटेट होना स्टार्ट हो जाएगा एंड आप लोग बहुत आराम से आगे पीछे लेफ्ट राइट देख पाओगे अपने फ्री लुक को रोटेट करके। गाइस यहाँ पर जो हमारी अगली सेंसिटिविटी सेटिंग है वह है गाइस यहाँ पर स्नाइपर स्कोप, और ये free fire की तरफ से डिफॉल्ट हम लोग को फिफ्टी प्रोवाइड कराई जाती है। अगर गाइस आप लोग अपने स्नाइपर स्कोप को फिफ्टी पे यूज करते हो एंड स्नाइपर को यूज करते हो तो गाइस आप लोग का यहाँ पर जो बुलेट होता है वह एनिमी के आजू बाजू से निकल जाता है। आप लोग का एक भी शॉट गाइस यहाँ पर एनिमी के बॉडी पे या फिर हेडशॉट पे कनेक्ट नहीं होता है, सारा बुलेट आप लोग का एनिमी से मिस हो जाता है, लेफ्ट राइट से निकल जाता है। तो गाइस अगर आप लोग को स्नाइपर से एनिमी को मारना होता है तो आप लोग ऐसे स्कोप ओपन करके तब बॉडी शॉट या हेडशॉट मारते हो जिसमें बहुत टाइम लगता है एंड तब तक एनिमी अगर चाहे तो आप लोग को हेडशॉट भी मार के नॉक कर सकता है। तो सिंपली आप लोग क्या करना कि अपने स्नाइपर स्कोप की सेंसिटिविटी को इंक्रीज करके आप लोग इसको गाइस सर यहाँ पे वन फिफ्टी सिक्स पे सेट कर देना। जैसे गाइस आप लोग इसको एक सौ छप्पन पे करोगे उसके बाद आप लोग अपने स्नाइपर को यूज करना। आप लोग देखो कि आप लोग का यहाँ पर स्नाइपर से हर एक शॉट कनेक्ट हो रहा है। आप लोग देखो कि आप लोग का हर एक बुलेट एनिमी को बॉडी शॉट एंड हेडशॉट लग रहा है, जिससे गाइस आप लोग एनिमी को बहुत ईजिली स्नाइपर गन से भी मार सकते हो।
तो गाइस यहाँ पर जो हमारी अगली सेंसिटिविटी सेटिंग है वह है गाइस यहाँ पर फोर एक्स स्कोप, और ये free fire की तरफ से डिफॉल्ट हम लोग को सिक्सटी फाइव प्रोवाइड कराई जाती है। और गाइस आप लोग अपने फोर एक्स स्कोप को सिक्सटी फाइव पे यूज़ करते हो एंड अपना स्कोप ओपन करते हो, जो आप लोग का एम होता है वो एनिमी के बॉडी पे ही लॉक हो जाता है। एंड आप लोग कितना भी ट्राई कर लो, कितनी भी कोशिश कर लो, आप लोग का यहाँ पर एक बुलेट भी हेडशॉट नहीं लगता है। तो सिंपली आप लोग क्या करना कि अपने फोर एक्स स्कोप की सेंसिटिविटी सेटिंग को इंक्रीज करके आप लोग गाइस यहाँ पर इसको एक सौ वन सिक्सटी सेवन पे सेट कर देना। जी हाँ गाइस, जैसे आप लोग इसको एक सौ सड़सठ पे करोगे, उसको जैसे आप लोग यहाँ पर फोर एक्स स्कोप ओपन करोगे, आप लोग का डायरेक्ट एम जो है एनिमी के हेड पे चला जाएगा। एंड गाइस आप लोग का बहुत ज़्यादा हेडशॉट लगेगा, जो कि आप लोग मेरा भी देख सकते हो कि मेरा यहाँ पर कितना ज़्यादा हेडशॉट लग रहा है। तो जरूर से आप लोग अपने फोर एक्स स्कोप को वन सिक्सटी सेवन पे सेट कर लेना। गाइस यहाँ पर जो हमारी अगली सेंसिटिविटी सेटिंग है वह है गाइस यहाँ पर टू एक्स स्कोप, और ये free fire की तरफ से डिफॉल्ट हम लोग को सेवेंटी फाइव प्रोवाइड कराई जाती है। अगर गाइस आप लोग अपने टू एक्स स्कोप को सेवेंटी फाइव पे यूज़ करते हो एंड आप लोग आप स्कोप ओपन करते हो, तो गाइस आप लोग का जो एम होता है वह गाइस आप लोग का सेम फोर एक्स स्कोप की तरह बॉडी पे ही चला जाता है। एंड आप लोग कितना भी ट्राई कर लो, कितनी भी कोशिश कर लो, आप लोग का एक भी बुलेट हेडशॉट नहीं लगता। तो सिंपली आप लोग क्या करना कि अपने टू एक्स स्कोप की सेंसिटिविटी को इंक्रीज करके एक सौ फोर्टी थ्री पे सेट कर देना। जी हाँ गाइस, जैसे आप लोग इसको वन फोर्टी थ्री पे सेट करोगे, उसको जैसे आप लोग यहाँ पर टू एक्स स्कोप ओपन करोगे, डायरेक्ट एम आप लोग का एनिमी के हेड पे चला जाएगा। एंड गाइस आप लोग का टू एक्स स्कोप से भी बहुत ज़्यादा हेडशॉट लगेगा, जो कि आप लोग मेरा भी देखते हो मेरा यहाँ पर कितना ज़्यादा हेडशॉट लग रहा है। तो गाइस यहाँ पर जो हमारी अगली सेंसिटिविटी सेटिंग है ये है गाइस यहाँ पर free fire की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेंसिटिविटी सेटिंग, जिसका नाम है गाइस रेड डॉट, और ये free fire की तरफ से डिफॉल्ट हम लोग को पचासी प्रोवाइड कराया जाता है। अगर गाइस आप लोग अपने रेड डॉट को पचासी पे यूज़ करते हो तो गाइस पहले तो आप लोग का बहुत ज़्यादा बॉडी शॉट लगता है, आप लोग कितनी भी कोशिश कर लो आप लोग का एक भी बुलेट हेडशॉट नहीं लगता। एंड उसके बाद गाइस आप लोग का बुलेट बहुत ज़्यादा रिकॉयल करता है, मीन्स गाइस आप लोग का जो बुलेट है वे सारा का सारा एनिमी के आजू बाजू लेफ्ट राइट से निकल जाता है, आप लोग का एक भी बॉडी शॉट ना हेडशॉट लग पाता है एनिमी को। तो इन सब चीज़ों को सही करने के लिए सिंपली आप लोग क्या करना कि अपनी रेड डॉट की सेंसिटिविटी को इंक्रीज करके आप लोग एक सौ उन्नीस पे सेट कर देना। उसको जैसे आप लोग कोई भी गन यूज़ करोगे तो गाइस आप लोग का यहाँ पर एक भी बुलेट रिकॉयल नहीं होगा एंड आप लोग का बहुत ज़्यादा हेडशॉट लगेगा, जो कि आप लोग मेरा भी देख सकते हो कि मेरा यहाँ पर कितना ज़्यादा हेडशॉट लग रहा है। तो गाइस यहाँ पर जो हमारी अगली सेंसिटिविटी सेटिंग है वह है गाइस यहाँ पर जनरल सेंसिटिविटी सेटिंग, जो कि free fire की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेंसिटिविटी सेटिंग है और ये free fire की तरफ से डिफॉल्ट हम लोग को सिक्सटी फाइव प्रोवाइड कराई जाती है। अगर गाइस आप लोग अपनी जनरल सेंसिटिविटी सेटिंग को सिक्सटी फाइव पे यूज़ करते हो एंड गेम खेलते हो तो गाइस आप लोग का जो फोन का डिस्प्ले होता है वह बहुत हार्ड रोटेट होता है एंड उसकी वजह से गाइस आप लोग का मूवमेंट स्पीड भी नहीं हो पाता। एंड गाइस बात करें यहाँ पर हेडशॉट का तो आप लोग का बहुत ज़्यादा बॉडी शॉट लगता है। एंड गाइस अगर आप लोग ज़्यादा ड्रैग करते हो तो आप लोग का जो एम होता है वह हवा में चला जाता है, जिससे गाइस आप लोग का एक बुलेट एनिमी को टच भी नहीं होता है। तो सिंपली आप लोग क्या करना है कि इन सभी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप लोग अपनी जनरल सेंसिटिविटी सेटिंग को इंक्रीज करके एक सौ नौ पे सेट कर देना। जी हाँ गाइस, जिसको जैसे ही आप लोग इसको एक सौ नौ पे सेट करोगे आप लोग देखोगे कि आप लोग का फोन का डिस्प्ले एकदम स्मूथ हो चुका है, आप लोग का मूवमेंट स्पीड बहुत ज़्यादा अच्छा हो रहा है। एंड गाइस बात करें यहाँ पर हेडशॉट का तो आप लोग का डायरेक्ट यहाँ पर गाइस हेडशॉट लगता है, पूरा का पूरा आप लोग का रेड नंबर ही लगेगा, जो कि आप लोग मेरा भी देख सकते हो। तो जरूर से आप लोग अपने जनरल सेंसिटिविटी सेटिंग को एक सौ नौ पे सेट कर लेना।
सर ये तो बात हो गई हमारी सेंसिटिविटी सेटिंग की। अब गाइस बात करते हैं फायर बटन साइज के बारे में। तो गाइस आप लोग मेरे फायर बटन का साइज देखो, ये गाइस यहाँ पर सैंतालीस, आप लोग इस फायर बटन साइज को भी यूज कर सकते हो। इस पे आप लोग का बहुत ज़्यादा हेडशॉट लगेगा। अगर ये वाला फायर बटन साइज आप लोग के फोन के अंदर वर्क नहीं करता है तो सिंपली आप लोग जिस भी फोन के अंदर गेम खेलते हो वे किस कंपनी का फोन है एंड कितनी जीबी रैम का फोन है, अगर वे आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दोगे तो गाइस मैं आप लोग के लिए यहाँ पर एक बेस्ट फायर बटन का साइज आप लोग के लिए रिप्लाई कर दूंगा। तो जरूर से आप लोग अपने फोन का RAM and guys name comment box में कमेंट कर देना। तो गाइस I hope आप लोग को हमारी आज की वीडियो पसंद होगी। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई अच्छी लगी तो प्लीज सभी लोग इस वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस करके अपना free fire का लेवल एंड रैंक जरूर से कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। और हाँ गाइस सभी लोग मुझे जाकर इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, इंस्टाग्राम का नेम है guys unique F F tips. तो बस यार आज के लिए इतना ही, मिलेंगे एक और नई धमाकेदार सी वीडियो में। तब तक के लिए guys bye bye and guys Radhe Radhe.